हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एमपी बोर्ड कक्षा नौवीं की। तो नौवीं क्लास के लिए जो नियम है वह है कि कक्षा नौवीं में प्रवेश लेते से ही आपका एक टेस्ट लिया जाएगा, उसके आधार पर निश्चित किया जाएगा कि आपका स्तर क्या है। तो वह जो टेस्ट होगा वह होगा बेसलाइन टेस्ट। बेसलाइन टेस्ट आपका लिया जाएगा सबसे पहले नौवीं में प्रवेश लेते से ही सबसे पहले टेस्ट होगा बेसलाइन टेस्ट। और यह जो टेस्ट है यह तीन विषय में होने वाला है और इसके विषय होंगे हिंदी, गणित और अंग्रेजी। ठीक है, हिंदी, गणित और अंग्रेजी इन तीन विषय में आपका बेसलाइन टेस्ट होगा और इसके आधार पर निश्चित किया जाएगा कि आपका स्तर क्या है। आप छः से आठ वाला जो स्तर है, मतलब आप पिछली कक्षा में पढ़ के जो आए हो वह आपको सब पता है या नहीं, वो सारा बेसिक नॉलेज आपके पास है या नहीं, और इस टेस्ट के आधार पर ही आपकी आगे की पढ़ाई होगी। इसके साथ ही कक्षा नौवीं एमपी बोर्ड में सबसे पहले bridge course पढ़ाया जाता है। इन तीनों विषय में bridge course पढ़ाया जाएगा, हिंदी, अंग्रेजी और गणित में bridge course की बुक मिलेगी आपको और उसको आपको पढ़नी है। उसके बाद में आपको मेन बुक भी पढ़नी पड़ेगी। तो bridge course पढ़ाया जाएगा और उसी के लिए आपका बेसलाइन टेस्ट होगा। सबसे पहले बेसलाइन टेस्ट होगा। इस टेस्ट के नंबर कहीं भी नहीं जुड़ेंगे, लेकिन ये आपका स्तर ज़रूर निश्चित करेगा आपकी स्कूल में। और उसके बाद हिंदी, अंग्रेजी, गणित इन तीन विषय में bridge course पढ़ाया जाता है, जो कि एक बेसिक नॉलेज वाली बुक होती है, जिससे कि आपका हिंदी, अंग्रेजी और गणित का स्तर अच्छा हो जाए। इसके साथ ही हमें यह भी पता होना चाहिए कि बेसलाइन जो टेस्ट है उसके बाद भी और टेस्ट होते हैं। ठीक है, बेसलाइन टेस्ट के बाद मिडलाइन टेस्ट भी होता है और उसके बाद एंड लाइन टेस्ट भी एंड लाइन टेस्ट भी होता है। तो ये तीन टेस्ट होंगे आपके bridge course के आधार पे। तो जो बेसलाइन टेस्ट है उसके नंबर तो कहीं नहीं जुड़ते, लेकिन मिडलाइन और एंड लाइन टेस्ट के नंबर आगे भी परीक्षा में जुड़ने की पूरी संभावना रहती है। तो आपको ये टेस्ट भी अच्छे से करना चाहिए। और बेसलाइन टेस्ट किस प्रकार से आएगा और उसका पेपर किस तरह से आएगा, तो उसका वीडियो भी हम बना चुके हैं, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप उसमें से देखकर अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हो और बेसलाइन टेस्ट अच्छे से कर सकोगे, इसमें आपको नंबर मिलेंगे। तो इस प्रकार हमने समझ लिया है कि कक्षा नौवीं में सबसे पहले bridge course पढ़ाया जाएगा तीन विषय में, इसके बाद जो बाकी के तीन विषय उसमें जो बुक है वही पढ़ाई जाएगी, बुक से ही पढ़ाया जाएगा। और आपका bridge course जो है वह त्रैमासिक परीक्षा में भी पूछा जाता है, अर्धवार्षिक में भी और वार्षिक परीक्षा में भी आता है। इसलिए bridge course की तैयारी जरूरी है कक्षा नौवीं के लिए। और नौवीं bridge course की तैयारी चैनल पर शुरू हो चुकी है, आप उसको देखकर अच्छे से समझ सकते हो और अपनी bridge course की बुक भी पूरी कर सकते हो। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।